नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं Microsoft Excel में कैसे आप Overtime कैलकुलेट करोगे, इसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक टेबल को यहाँ पे डिज़ाइन किया है। सबसे पहले मैंने लिया है डेट। इस डेट में कितने एम्प्लॉय ने काम किया है उन सारे का मैं यहाँ पे Overtime कैलकुलेट करके आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है कुछ एम्प्लॉयज़ के नाम, उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे इन टाइम, फिर मैंने यहाँ पे लिया है आउट टाइम उन एम्प्लॉय का। इसके बाद मैं यहाँ पे आपको टोटल आवर मतलब टोटल वर्किंग आवर आपको यहाँ पे कैलकुलेट करके दिखाऊंगा और उस आवर से मैं आपको यहाँ पे Overtime को भी निकाल के दिखाऊंगा। और एकदम लास्ट में देखिए टोटल Overtime Hours जो होगा वो भी मैं आपको यहाँ पे कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं यहाँ पे टोटल वर्किंग आवर को आपको कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। इसके लिए फर्स्ट सेल में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपल फॉर्मूला लिखना है, इक्वल। इक्वल देने के बाद आपको आउट टाइम के सेल को सिलेक्ट करना है, माइनस इन टाइम। जस्ट एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए रिजल्ट आ चुका है। जस्ट आपको अभी इस सेल का जो फॉर्मेटिंग है इसको थोड़ा सा चेंज कर लेना है। चेंज करने के लिए आपको जाना होगा होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है नंबर के ग्रुप बटन में। क्लिक करने के साथ ही फॉर्मेट सेल नाम का एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ से आपको जाना है कस्टम में। कस्टम में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से आवर्स और मिनट को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद जस्ट सिंपली एक बार आपको ओके में आके क्लिक कर देना है। ओके में क्लिक करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल वर्किंग आवर जो है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ से ड्रैग करके आपको ऑटो फिल कर देना है। ये देखिए बाकियों का कैलकुलेशन यहाँ पे हो चुका है। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पे Overtime को कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको यहाँ पे सिंपल फॉर्मूला लिखना है। फॉर्मूला में आपको लिखना होगा इक्वल। इक्वल देने के बाद आपको सबसे पहले सिलेक्ट करना है टोटल आवर के सेल को, फिर आपको देना है माइनस साइन। माइनस देने के बाद आपको यहाँ पे टाइम फंक्शन को यूज करना है। टाइम लिखने के बाद फर्स्ट ब्रैकेट को ओपन करेंगे, फिर आपको देना है यहाँ पे आवर, मिनट और सेकेंड। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा eight hours comma zero minute comma zero second. Just bracket को क्लोज करेंगे। ज़्यादातर जो वर्किंग आवर होता है वो एट आवर्स होता है, दैट्स वाई मैंने यहाँ पे एट आवर्स लिखा है। तो मैं यहाँ पे टोटल आवर्स से एट आवर को माइनस करूंगा। जस्ट एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए Overtime जो है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो टोटल जो वर्किंग आवर था वो था यहाँ पे नाइन आवर्स और यहाँ पे एट आवर को अगर आप माइनस करते हैं तो वन आवर निकलता है। ये वन आवर है आपका Overtime. ये देखिए यहाँ पे कैलकुलेशन होके निकल के आ चुका है। बाकियों को कैलकुलेट करने के लिए जस्ट यहाँ से आपको ड्रैग करके ऑटो फिल कर देना है। तो ये देखिए बाकियों का Overtime भी यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सारे एम्प्लॉयज़ का Overtime जो है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। ये देखिए सारे एम्प्लॉयज़ का यहाँ पे Overtime कैलकुलेट हो चुका है। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पे टोटल Overtime Hours को कैलकुलेट करके दिखाऊंगा।
इसके लिए आपको यहाँ पे इन सारे Overtime का टोटल आपको यहाँ पे निकालना होगा। तो हम यहाँ पे सम निकालने के लिए ऑटो सम फॉर्मूला को यूज़ करेंगे। आपको जाना होगा होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है ऑटो सम में। ऑटो सम में क्लिक करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो ऑटो सम का फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई हो चुका है और यहाँ पे सम के बाद सारे जो Overtime है उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। जस्ट एक बार एंटर करेंगे। एंटर करने के साथ ही यहाँ पे देखिए रिजल्ट आ चुका है। अब आपको इस सेल के सेल फॉर्मेटिंग को चेंज करना है। आपको फिर से जाना होगा होम टैब में। होम टैब में जाने के बाद आपको क्लिक करना है नंबर के ग्रुप बटन में। ग्रुप बटन में क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए फॉर्मेट सेल नाम का एक विंडो ओपन हो चुका है और यहाँ से आपको कस्टम को चूज कर लेना है और टाइप में आपको यहाँ पे आवर और मिनट के इस फॉर्मेट को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद जस्ट एक बार ओके में आके क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए टोटल Overtime Hours जो है वो यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे सारे एम्प्लॉयज़ का जो Overtime है उसका टोटल यहाँ पे निकल के आ चुका है सारे एम्प्लॉयज़ का। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली microsoft Excel में एम्प्लॉयज़ के Overtime कैलकुलेट कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.